दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कैसे छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने दक्षिण भारत के अभियान के समय जहां पर मंदिर गिराकर मस्जिद बनाई गई थी, वह मस्जिद गिराकर फिर से मंदिर की स्थापना की। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। 6 जून 1674 को 350 वर्षों के बाद पूरे भारतवर्ष में एक स्वतंत्र हिंदू राजा का राज्याभिषेक हुआ, यानी छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक हुआ। शिवाजी महाराज अब छत्रपति शिवाजी महाराज बन गए थे। छत्रपति शिवाजी महाराज का यह साफ कहना था कि दक्षिण की पातशाही हमें दक्षिणियों के ही हाथ में रहनी चाहिए। इसलिए राज्याभिषेक के बाद तुरंत ही छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने हिंदवी स्वराज का विस्तार करने हेतु दक्षिणदिग्विजय मुहिम निकाली। इस मुहिम की शुरुआत उन्होंने 6 अक्टूबर 1676 को विजयादशमी के शुभ अवसर पर की। इसमें छत्रपति शिवाजी महाराज ने 25,000 घुड़सवार और 40,000 पैदल मराठा सैनिकों को शामिल किया। उसके बाद नंगी तलवारें लेकर हर हर महादेव की घोषणा देते हुए मराठा सेना दक्षिण भारत के एक-एक प्रदेश जीतते हुए आगे बढ़ने लगी। उसके बाद छत्रपति शिवाजी महाराज आंध्र प्रदेश के श्रीशैलम नामक जगह पर आकर पहुंचे, जहां पर 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक mallikaarjun ज्योतिर्लिंग स्थित है। लेकिन छत्रपति शिवाजी महाराज ने देखा कि यहां के मुस्लिम शासकों ने इस मंदिर को तोड़कर वहां पर मस्जिद बना दी है। तो छत्रपति शिवाजी महाराज ने तुरंत अपने सैनिकों को आदेश दिया कि यह मस्जिद गिरा के फिर से यहां पर मंदिर की स्थापना करें। तो छत्रपति शिवाजी महाराज के आदेश पर मराठा सैनिकों ने इस mallikaarjun ज्योतिर्लिंग मंदिर का फिर से जीर्णोद्धार किया और उसके साथ-साथ वहां की कृष्णा नदी पर भक्तों के लिए कई सारे स्नान घाट, गोपुरम और धर्मशालाओं का भी निर्माण करवाया। उसके साथ-साथ इस मंदिर की सुरक्षा हो सके इसलिए वहां पर सैनिकों को भी तैनात करवाया। इसी कारण इस मंदिर के उत्तरमुखी द्वार को छत्रपति शिवाजी महाराज नाम दिया गया है और इस प्रकार मराठा शासनकाल में इस मंदिर का वैभव फिर से लौट आया। इससे खुश होकर श्रीशैलम के लोगों ने छत्रपति शिवाजी महाराज का ही मंदिर श्रीशैलम में बनवा दिया। यह मंदिर आज भी आंध्र प्रदेश के श्रीशैलम में स्थित है, जो छत्रपति शिवाजी महाराज का पहला मंदिर है। तो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जय भवानी, जय शिवराय, जय महाराष्ट्र, जय हिंदू राष्ट्र। 6 जून।